दोस्तों, आज की स्टोरी Elon Musk की है, जो दुनिया के फेमस बिजनेसमैन, इन्वेस्टर, इंजीनियर और आविष्कारक हैं। Elon Musk अभी spacex के फाउंडर, सी ई ओ और मुख्य डिजाइनर हैं। टेस्ला के को फाउंडर तथा सी ई ओ, ओपन ए आई के को चेयरमैन, न्यूरालिंक के फाउंडर, सी ई ओ तथा the boring के फाउंडर हैं। जी हाँ दोस्तों, ये सब कोई अलग अलग नहीं बल्कि एक ही व्यक्ति Elon Musk है। फिलहाल Elon Musk दुनिया के दूसरे सबसे अमीर आदमी है। आज की वीडियो में लास्ट तक बने रहे, शायद Elon Musk की इंस्पिरेशनल सक्सेस जर्नी आपके लाइफ के प्रति नजरिए को बदल देगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Elon Musk का जन्म अट्ठाईस जून उन्नीस सौ इकहत्तर को साउथ अफ्रीका की राजधानी प्रिटोरिया में हुआ। उनके पिता एक इंजीनियर और मां मॉडल थी। जब इलॉन नौ साल के थे तब उनके माता पिता डिवोर्स लेकर अलग अलग हो गए और इलॉन प्रिटोरिया में अपने पिता के साथ रहने लगे। इलॉन के दो छोटे भाई बहन भी थे जिन पर उनके पिता का कोई ध्यान नहीं होता था। इलॉन बचपन से ही शर्मीले और किताबों में घुसे रहने वाले बच्चों में से एक थे। दस साल की उम्र में ही उन्होंने ऐसी ऐसी किताबें पढ़ ली थी जो कॉलेज स्टूडेंट भी नहीं पढ़ते थे। बारह साल की उम्र में कुछ बुक्स की मदद से घर पे रखे कंप्यूटर पर प्रोग्रामिंग सीखी और एक कंप्यूटर गेम बना दिया और फिर उन्होंने उस गेम को बेचकर पाँच सौ डॉलर भी कमाए। उस गेम का नाम था ब्लास्टर, जो बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज द्वारा ही बनाया गया था। इस गेम को बेचकर कमाए हुए पैसों से उन्होंने स्कूल की फीस भी भरी। स्कूल में उन्होंने फीस तो भर दी, पर स्कूल के कुछ शरारती बच्चे उनसे झगड़ा किया करते थे। एक दिन उन बदमाश बच्चों ने इलॉन को इतना पीटा कि वे बेहोश हो गए और इसके बाद सीढ़ियों से नीचे फेंक दिया। इलॉन को हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ा, जहां कई दिनों के बाद उन्हें अपनी याददाश्त मिली। इस घटना का उन पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि आज भी उन्हें सांस लेने में तकलीफ होती है। जैसे तैसे सत्रह साल की उम्र में उन्होंने हाई स्कूल की परीक्षा पास की और उन्नीस साल की उम्र में अपनी मां के पास कनाडा चले गए। इलॉन के पिता ने उनसे रिक्वेस्ट की कि वह प्रिटोरिया में रहकर ही अपने आगे की पढ़ाई करे, पर इलॉन अमेरिका जाने को प्रतिबद्ध थे क्योंकि उन्होंने सुना और पढ़ा भी था कि अमेरिका दुनिया का ऐसा देश है जहां महान चीज़ों का आविष्कार हुआ है। उन्नीस सौ बिरानवे में इलॉन ने यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया गए, जहां से फिजिक्स और इकोनॉमिक्स में बैचलर की डिग्री हासिल करी। उन्नीस सौ पंचानवे में Elon Musk ने एनर्जी फिजिक्स और मटेरियल साइंस में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से पी एच डी में दाखिल हुए, पर वे इंटरनेट बूम और इंटरनेट स्टार्टअप में भविष्य को देखते हुए दो दिन बाद ड्रॉप आउट हो गए और छोटे छोटे निवेश से पैसों को इकट्ठा कर अपने भाई किम्बल और ग्रेग क्यूरी के साथ मिलकर एक वेब सॉफ्टवेयर कंपनी खोली, जिप टू, जो ऑनलाइन न्यूज़पेपर इंडस्ट्री के लिए सिटी गाइड का काम करती थी। लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने इस कंपनी को तीन सौ सात मिलियन डॉलर में बेच दिया, जिसमें इलॉन को सात परसेंट हिस्सेदारी यानी बाईस मिलियन डॉलर का प्रॉफिट हुआ। उसके बाद उन्होंने x.com नाम की कंपनी खोली।
लेकिन कुछ समय के बाद ही उन्होंने इसे कॉन्फिनिटी कंपनी के साथ जोड़ दिया और जब यह दोनों कंपनी मिल गई तो उसे पेपाल का नाम दे दिया गया। जुलाई दो हज़ार दो में ईबे डॉट कॉम ने पेपाल को एक पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर में खरीदा। इसमें इलॉन मस्क को एक सौ पैंसठ मिलियन डॉलर मिले, मगर वे इससे संतुष्ट नहीं थे। इलॉन मस्क कुछ बड़ा करने की सोच रहे थे और एक रिवैल्यूशन लाना चाहते थे। उन्होंने अपने दिमाग में कुछ ऐसा सोच रखा था जिसको सुनकर अक्सर लोग कहते हैं ये पागल हो गया है। उन्होंने अपना सारा पैसा बहुत सी कंपनियों में इन्वेस्ट कर दिया और लॉस एंजलिस जाकर अपने दोस्तों के यहाँ रेंट में रहने लगे। इन्वेस्टमेंट रिटर्न में जो पैसा आया उससे उन्होंने साल दो हज़ार दो में एक कंपनी spacex खोली। spacex दुनिया की पहली ऐसी प्राइवेट एरोस्पेस कंपनी है। इससे पहले सब गवर्नमेंट ही हुआ करती थी। दो हज़ार दो में इलॉन मस्क ने यह साबित कर दिया कि प्राइवेट सेक्टर भी इस क्षेत्र में भागीदार हो सकते हैं। शुरुआती दौर में इलॉन मस्क के लगातार रॉकेट प्रोजेक्ट फेल हुए। वे कंगाली की कगार पे आ गए, मगर उन्होंने हार नहीं मानी और पिछले रॉकेट में की गई गलतियों से सीख लेकर चारवीं बार प्रयास किया। लोग उन्हें पागल, सनकी तक बोलने लगे, लेकिन जिनको कुछ बड़ा करना होता है उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया उनके बारे में क्या सोच रही है, क्या बोल रही है। चारवीं बार उन्हें सफलता मिली और इस सफलता से पूरी दुनिया की अंतरिक्ष एजेंसियों में खलबली मच गई। आज उसकी spacex कंपनी एक सफल स्पेस ट्रांसपोर्ट कंपनी बन चुकी है, जो लो कॉस्ट में नासा स्पेस एजेंसी के इक्विपमेंट, कार्गो और सैटेलाइट्स को ऑर्बिट तक पहुंचाती है।
साल दो हज़ार चार में उन्होंने टेस्ला मोटर कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया, जो टेस्ला कॉइल पर आधारित इलेक्ट्रिक कार बना रही थी, क्योंकि इलॉन मस्क यह भांप चुके थे कि आने वाले टाइम में लोग इस तरह की कारों का उपयोग करेंगे। दोस्तों, अब तो आप भी मान चुके होंगे कि जीरो से हीरो तक का इलॉन मस्क का यह सफ़र कैसा रहा। हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हम चाहे तो बहुत कुछ कर सकते हैं अगर हमें खुद पर विश्वास हो। इलॉन मस्क एक असाधारण व्यक्ति हैं, आकांक्षी, जुनूनियत और जवाब में कभी ना न सुनने वाले इंसान हैं।